Internet कैसे काम करता है? आप जो अभी वीडियो देख रहे हैं, वो आप तक पहुँचने के लिए Google डेटा सेंटर से हजारों मील की दूरी तय करता है। आइए जानें कि इस डेटा की incredible यात्रा के विवरणों को समझने के लिए Internet कैसे काम करता है। एक डेटा सेंटर जो आपसे हजारों मील दूर हो सकता है, आपके वीडियो को इसके अंदर संग्रहित किया जाता है। ये डेटा आपके मोबाइल फोन या लैपटॉप तक कैसे पहुँचता है? इस लक्ष्य को प्राप्त करने का एक आसान तरीका सैटेलाइट्स के उपयोग के साथ होगा। डेटा सेंटर से एक सिग्नल को एक एंटीना के माध्यम से सैटेलाइट को भेजा जा सकता है और फिर सैटेलाइट से एक संकेत आपके मोबाइल फोन पर आपके पास एक अन्य एंटीना के माध्यम से भेजा जा सकता है। हालाँकि संकेतों को ट्रांसमिट करने का ये तरीका एक अच्छा विचार नहीं है। आइए देखते हैं क्यों। सैटेलाइट पृथ्वी के इक्वेटर रेखा से लगभग 22,000 मील की दूरी पर स्थित है, इसलिए डेटा ट्रांसमिशन सफल होने के लिए डेटा को कुल 44,000 मील की दूरी तय करनी होगी। यात्रा की इतनी लंबी दूरी सिग्नल प्राप्त करने में एक महत्वपूर्ण देरी का कारण बनती है। अधिक विशेष रूप से ये विशाल विलंबता का कारण बनता है, जो अधिकांश Internet एप्लीकेशंस के लिए अस्वीकार्य है। तो अगर ये वीडियो एक सैटेलाइट के माध्यम से आप तक नहीं पहुँचता है, तो ये वास्तव में आपके पास कैसे पहुँचता है? वैसे ये ऑप्टिकल फाइबर केबल्स के एक जटिल नेटवर्क की मदद से किया जाता है, जो डेटा सेंटर और आपके डिवाइस के बीच जुड़ता है। आपका फोन सेल्युलर डेटा या किसी भी वाईफाई राउटर के माध्यम से Internet से कनेक्ट किया जा सकता है, लेकिन अंततः कुछ बिंदु पर आपका फोन ऑप्टिकल फाइबर केबल्स के इस नेटवर्क से जुड़ा होगा। हमने शुरुआत में देखा कि वर्तमान में आप जो वीडियो देख रहे हैं वो डेटा सेंटर के अंदर संग्रहित है। अधिक विशिष्ट होना, ये डेटा सेंटर के भीतर एक सॉलिड स्टेट डिवाइस में संग्रहित है। ये एसएसडी सर्वर की इंटरनल मेमोरी के रूप में कार्य करता है। सर्वर केवल एक शक्तिशाली कंप्यूटर है जिसका काम आपको वीडियो या अन्य संग्रहित सामग्री प्रदान करना है जब आप इसे अनुरोध करते हैं। अब चुनौती है कि ऑप्टिकल फाइबर केबल्स के जटिल नेटवर्क के माध्यम से डेटा सेंटर में संग्रहित डेटा को विशेष रूप से आपके डिवाइस में कैसे ट्रांसफर किया जाए। आगे बढ़ने से पहले हमें पहले एक महत्वपूर्ण अवधारणा को समझना चाहिए, जो एक आईपी एड्रेस की अवधारणा है। हर डिवाइस जो Internet से जुड़ा है, चाहे वो सर्वर हो, कंप्यूटर हो या मोबाइल फोन, आईपी एड्रेस के रूप में ज्ञात संख्याओं की एक स्ट्रिंग द्वारा विशिष्ट रूप से पहचाना जाता है। आप अपने घर के पते के समान आईपी एड्रेस पर विचार कर सकते हैं, अर्थात वो एड्रेस जो आपके घर की विशिष्ट पहचान करता है। आपके द्वारा भेजा गया कोई भी पत्र आपके घर के पते की वजह से आप तक पहुँचता है।
इसी तरह Internet की दुनिया में एक आईपी एड्रेस एक शिपिंग एड्रेस के रूप में काम करता है, जिसके माध्यम से सारी जानकारी अपने डेस्टिनेशन तक पहुँचती है। आपका Internet सेवा प्रदाता आपके डिवाइस का आईपी एड्रेस पता तय करेगा और आप देख सकते हैं कि आपके आईएसपी ने आपके मोबाइल फोन या लैपटॉप को कौन सा आईपी एड्रेस दिया है। डेटा सेंटर के सर्वर में एक आईपी एड्रेस भी होता है। सर्वर एक वेबसाइट को संग्रहित करता है, इसलिए आप सर्वर के आईपी एड्रेस को जानकर किसी भी वेबसाइट का उपयोग कर सकते हैं। हालाँकि किसी व्यक्ति के लिए इतने सारे आईपी एड्रेस याद रखना मुश्किल है, इसलिए इस समस्या को हल करने के लिए डोमेन नेम्स जैसे कि youtube.com, facebook.com आदि का उपयोग किया जाता है, जो आईपी एड्रेस के अनुरूप होते हैं, जो संख्याओं के लंबे अनुक्रम की तुलना में हमें याद रखना आसान है। यहाँ एक और बात ध्यान देने योग्य है कि एक सर्वर में कई वेबसाइटों को संग्रहित करने की क्षमता होती है और यदि सर्वर में कई वेबसाइटें होती हैं तो सभी वेबसाइटों को सर्वर के आईपी एड्रेस से एक्सेस नहीं किया जा सकता है। ऐसे मामलों में जानकारी के अतिरिक्त टुकड़े होस्ट हेडर्स का उपयोग वेबसाइट की विशिष्ट पहचान के लिए किया जाता है। हालाँकि facebook.com या youtube.com जैसी विशाल वेबसाइटों के लिए संपूर्ण डेटा सेंटर इंफ्रास्ट्रक्चर विशेष वेबसाइट के स्टोरेज के लिए समर्पित होगी। Internet का उपयोग करने के लिए हम हमेशा कॉम्प्लेक्स आईपी एड्रेस की संख्या के बजाय डोमेन नेम्स का उपयोग करते हैं। हमारे डोमेन नेम्स अनुरोधों के अनुरूप Internet को आईपी एड्रेसेस कहाँ से मिलते हैं? खैर, इस उद्देश्य के लिए Internet डीएनएस नाम से एक विशाल फोन बुक का उपयोग करता है। यदि आप किसी व्यक्ति का नाम जानते हैं लेकिन उनका टेलीफोन नंबर नहीं जानते हैं तो आप इसे केवल फोन बुक में देख सकते हैं। डीएनएस सर्वर Internet को समान सेवा प्रदान करता है। आपका Internet सेवा प्रदाता या अन्य संगठन डीएनएस सर्वर को मैनेज कर सकते हैं। चलो पूरे ऑपरेशन का रिकैप करते हैं। आप डोमेन नेम दर्ज करें। ब्राउजर संबंधित आईपी एड्रेस प्राप्त करने के लिए डीएनएस सर्वर के लिए एक अनुरोध भेजता है। आईपी एड्रेस को प्राप्त करने के बाद आपका ब्राउजर केवल डेटा सेंटर को अनुरोध फॉरवर्ड कर देता है, विशेष रूप से संबंधित सर्वर को। एक बार जब सर्वर को किसी विशेष वेबसाइट तक पहुँचने का अनुरोध मिलता है तो डेटा प्रवाह शुरू हो जाता है। डेटा को ऑप्टिकल फाइबर केबल्स के माध्यम से डिजिटल प्रारूप में ट्रांसफर किया जाता है, विशेष रूप से लाइट पल्सेस के रूप में। इन लाइट पल्सेस को कभी-कभी अपनी डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए ऑप्टिकल फाइबर केबल्स के माध्यम से हजारों मील की यात्रा करनी पड़ती है। अपनी यात्रा के दौरान उन्हें अक्सर कठिन इलाकों जैसे पहाड़ी इलाकों या समुद्र के नीचे से गुजरना पड़ता है। कुछ वैश्विक कंपनियाँ हैं जो इन ऑप्टिकल केबल नेटवर्क को बिछाती हैं और बनाए रखती हैं। ये दृश्य दिखाते हैं कि एक जहाज की मदद से ऑप्टिकल फाइबर केबल्स बिछाने का काम कैसे किया जाता है। एक हल जहाज से समुद्र में गहराई से गिराया जाता है और यह हल समुद्र के ऊपर खाई बनाता है, जिसमें ऑप्टिकल फाइबर केबल रखा जाता है।
वास्तव में ये complex optical cable network internet की रीढ़ है। लाइट को ले जाने वाले ये optical fibre cables sea bed से लेकर आपके दरवाजे तक फैले होते हैं, जहाँ वे एक राउटर से जुड़े होते हैं। राउटर इन लाइट सिग्नल्स को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में परिवर्तित करता है। एक ईथरनेट केबल का उपयोग आपके लैपटॉप पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को प्रसारित करने के लिए किया जाता है। हालाँकि यदि आप सेल्यूलर डेटा का उपयोग करके Internet का उपयोग कर रहे हैं तो ऑप्टिकल केबल से सिग्नल को सेल टावर पर भेजना पड़ता है और सेल टावर से सिग्नल आपके सेलफोन तक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के रूप में पहुँचता है। चूँकि Internet एक वैश्विक नेटवर्क है, इसलिए चीजों को प्रबंधित करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन होना महत्वपूर्ण हो गया है, जैसे IP address assignment, domain name registration आदि। ये सब संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित ICANN नामक एक संस्था द्वारा प्रबंधित किया जाता है। सेल्युलर और लैंडलाइन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज के साथ तुलना करने पर Internet के बारे में एक आश्चर्यजनक बात डेटा ट्रांसफर करने में इसकी एफिशिएंसी है। ये वीडियो जिसे आप Google डेटा सेंटर से देख रहे हैं, आपको जीरो और वंस के विशाल कलेक्शन के रूप में भेजा गया है। क्या Internet में डेटा ट्रांसफर को एफिशिएंट बनाता है? जिस तरह से इन जीरोस और वंस छोटे खंड में काटा जाता है, जिन्हें पैकेट्स और ट्रांसमिटेड के रूप में जाना जाता है। मान लेते हैं जीरोस और वंस की इन स्ट्रीम्स को सर्वर द्वारा अलग-अलग पैकेट्स में डिवाइड किया जाता है, जहाँ प्रत्येक पैकेट में सिक्स बिट्स होते हैं। वीडियो के बिट्स के साथ प्रत्येक पैकेट में सीक्वेंस संख्या और सर्वर और आपके फोन के आईपी एड्रेसेस भी होते हैं। इस जानकारी के साथ पैकेट्स आपके फोन की ओर रूट किए जाते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि सभी पैकेट्स को एक ही मार्ग से गुजारा जाए और प्रत्येक पैकेट उस समय उपलब्ध स्वतंत्र मार्ग लेता है। आपके फोन पर पहुँचने पर पैकेट को उनके सीक्वेंस संख्या के अनुसार रीअसेंबल्ड किया जाता है। यदि ये मामला है कि कोई भी पैकेट आपके फोन तक पहुँचने में विफल रहता है, तो खोए हुए पैकेट को फिर से भेजने के लिए आपके फोन से एक एक्नॉलेजमेंट भेजी जाती है। अब इसकी तुलना एक अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर वाले पोस्टल नेटवर्क से करें, लेकिन ग्राहक डेस्टिनेशन एड्रेसेस के बारे में बुनियादी नियमों का पालन नहीं करते हैं। इस सिनेरियो में अक्षर सही डेस्टिनेशन तक पहुँचने में सक्षम नहीं होंगे। इसी तरह Internet में हम डेटा पैकेट्स के इस कॉम्प्लेक्स फ्लो के प्रबंधन के लिए प्रोटोकॉल्स नामक कुछ का उपयोग करते हैं। प्रोटोकॉल्स डेटा पैकेट कन्वर्जन प्रत्येक पैकेट के लिए सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेसेस के अनुलग्नक और राउटर आदि के नियमों को अलग-अलग अनुप्रयोगों के लिए निर्धारित करते हैं। विभिन्न एप्लीकेशंस के लिए उपयोग किए गए प्रोटोकॉल्स अलग-अलग होते हैं। हमें उम्मीद है कि इस वीडियो ने आपको एक अच्छी समझ दी होगी कि Internet कैसे काम करता है, विशेष रूप से डेटा सेंटर से आपके मोबाइल फोन पर डेटा पैकेट्स की अद्भुत यात्रा के बारे में। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।